Back to my YouTube channel. मेरी आज की रेसिपी है creamy mushroom with toasted bread की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंग्रेडिएंट्स आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं। मेजरमेंट्स मैं आपको कुक करते टाइम साथ साथ बताती रहूँगी। यहाँ पर मैंने ऑरिगेनो लिया है, बटर लिया है, कोरिएंडर लिया है, क्रीम ली है, चॉप्ड गार्लिक और हरी मिर्च ली है, salt and mushroom the main ingredient. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। और मैंने ब्लैक पेपर भी ली है। तो मैंने यहाँ पर one tablespoon of butter लिया है। बटर को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। ये सॉल्टेड बटर है अमूल का, आप कोई भी बटर ले सकते हैं। अब यहाँ पर बटर को मैंने अच्छे से मेल्ट कर लिया है। अब मैं इसके अंदर चॉप्ड गार्लिक और हरी मिर्च जो थी, लहसुन और हरी मिर्च को डालूँगी। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर चार लहसुन की कलियाँ और एक हरी मिर्ची ली है, उसको मैंने बहुत ही अच्छे से चॉप कर लिया है। अब जैसे ही कुक हो जाएगा तो मैंने यहाँ पर मशरूम लिए हैं। मैंने यहाँ पर टेन पीसेस लिए हैं मशरूम के और उनको मैंने लंबा लंबा कट कर लिया था। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितने लोगों के हिसाब से आप बना रहे हैं। तो हम इसको अच्छे से अब कुक कर लेंगे। आप देख सकते हो मशरूम का साइज़ अभी काफ़ी बड़ा है, लेकिन अभी इसका सारा जो भी पानी है वो इवेपोरेट हो जाएगा और इसका साइज़ और क्वांटिटी दोनों ही रिड्यूस कम हो जाएगी। तो आप इसको करीबन टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए कुक करिए अच्छे से। तो मशरूम यहाँ पर अब अच्छे से कुक हो रहे हैं। ये काफ़ी क्रीमी और काफ़ी अच्छी रेसिपी है। जो जिसको भी मशरूम्स पसंद है उसको ये बहुत ही अच्छी लगेगी। तो आप देख सकते हो मशरूम्स अच्छे से कुक हो चुके हैं ऑलमोस्ट। अब यहाँ पर हम अपना नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। तो अब हम यहाँ ऐड करेंगे just half tablespoon of salt. Salt इसमें काफ़ी कम डलता है। तो सॉल्ट डालने के बाद अब हम इसमें अपना ऐड करेंगे ब्लैक पेपर। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी कम ब्लैक पेपर ऐड कर रही हूँ, जस्ट हाफ टेबल स्पून, क्योंकि हमने हरी मिर्च इसमें ऐड करी थी। और यहाँ पर मैंने ऑरिगेनो डाला है हाफ टेबल स्पून। अगर आप नहीं चाहते तो आप स्किप कर सकते हो ऑरिगेनो को। यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून ऑफ क्रीम ली है। यहाँ पर मैंने अमूल क्रीम ली थी। अगर आपके पास अमूल क्रीम नहीं है तो आप नॉर्मल मिल्क भी ऐड कर सकते हो। तो अब यहाँ पर क्रीम को मैंने अच्छे से ऐड कर दिया है और अब हम इसको कुक करने देंगे करीबन टू टू थ्री मिनट्स के लिए। आप इसको क्रीम डालने के बाद पकाइए। उसके बाद ये कुछ ऐसा सा दिखेगा। अब क्रीम डालने के बाद नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा मिल्क। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून के करीब ही मिल्क डाला था। तो मैं यहाँ पर बिग टेबल स्पून यूज़ कर रही हूँ। आप अपने नॉर्मल स्पून के हिसाब से ऐड कर सकते हैं अपने इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पर अब मैंने कोरिएंडर डाल दिया है और अब मैंने गैस की फ्लेम बिल्कुल बंद कर दिया और ये हमारे क्रीमी मशरूम्स बिल्कुल रेडी हैं। आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसे दिख रहे थे। अब इसका क्लोज लुक मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये काफ़ी क्रीमी थे, बहुत ही अच्छे लग रहे थे। इसके साथ मैंने टोस्ट करी ब्रेड, आप उसको क्रिस्पी करिएगा अपनी ब्रेड को, जितना आप क्रिस्पी कर सकते हैं अपने अवन या माइक्रोवेव में जैसे भी, और उसके साथ आप इसको खाइएगा। ये काफ़ी अच्छी रेसिपी है, काफ़ी क्विक रेसिपी है और परफेक्ट इवनिंग स्नैक है। आप इसको सूप्स या ड्रिंक के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आई होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेरीज़ हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। आई होप आपको मज़ा आया होगा, आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। Thank you so much for watching. Like, share and subscribe to my channel. Do share it with your friends and family. Bye, take care until we meet next time. Like and subscribe करना मत भूलिएगा। बाय।